गाड़ी में रेडिएटर का काम है कूलेंट को ठंडा करना और कूलेंट का काम है इंजन को ठंडा करना। एयर कूलिंग सिस्टम और वाटर कूलिंग सिस्टम में से कौन सा बेहतरीन है? इंजन ज़्यादा Overheat होने का क्या कारण है? आपके अपने चैनल Driver Exams चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे रेडिएटर टॉपिक के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हो, हम एसएससी द्वारा जो Delhi Police trade test का सिलेबस दिया गया है उसके सभी टॉपिक्स को वन लाइनर रूप से कवर कर रहे हैं। इससे पहले हम लगभग हमारे सिलेबस के ऑलमोस्ट सभी टॉपिक्स को कवर कर चुके हैं। ये हमारा लास्ट टॉपिक है। इसके बाद हम प्रैक्टिस सेट्स के जरिए जो भी क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सभी को एड ऑन करते हुए डीपली थोड़ा सिलेबस कवर करेंगे। तो आइए आज की क्लास को हम शुरू करते हैं। आज की क्लास का हमारा टॉपिक है रेडिएटर, होज पाइप और बेल्ट। आज की क्लास में हम जानेंगे रेडिएटर क्या है, रेडिएटर के कितने भाग होते हैं, रेडिएटर कैप होती है उसका प्रेशर, उसमें कितने वाल्व लगे होते हैं, कितने प्रेशर पे वो वाल्व एक्टिवेट होता है। साथ ही हम जानेंगे होज पाइप के बारे में, होज पाइप किसकी बनी होती है, होज पाइप कहाँ कहाँ लगी होती है गाड़ी में। और इसके बाद हम जो गाड़ी की ओवर हीटिंग है उसके बारे में बात करेंगे कि गाड़ी ओवर हीट कब होती है, कौन से लक्षण होते हैं ओवर हीटिंग के, ओवर हीटिंग होने पर क्या क्या करना चाहिए, इसके क्या दुष्परिणाम हैं। साथ ही हम जानेंगे कि बेल्ट्स के बारे में, पेन बेल्ट वगैरह इनको कब चेंज करना चाहिए और इनके लिए क्या क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। तो इस टॉपिक से जितने भी वन लाइनर क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सभी क्वेश्चंस को कवर करने का प्रयास करेंगे। तो आइए गाइस क्लास को स्टार्ट करते हैं। इस टॉपिक से सबसे पहला क्वेश्चन है रेडिएटर क्या होता है। तो इसका आंसर होगा रेडिएटर एक माध्यम से दूसरे माध्यम में उसमें ऊर्जा का विनिमय करने वाली एक युक्ति है, अर्थात इसकी सहायता से किसी चीज़ को गर्म या और ठंडा किया जा सकता है। उसके बाद आप देख सकते हो रेडिएटर के भाग आपको दर्शाए गए हैं। ऊपर प्रेशर रिलीज वाल्व लगा होता है जिसको रेडिएटर कैप भी बोलते हैं। इसका दूसरा नाम है radiator release pressure release valve या रेडिएटर कैप। और ये वाला भाग रेडिएटर अपर टैंक, नीचे वाला भाग रेडिएटर लोअर टैंक। ये रेडिएटर इनलेट वाल्व, ये रेडिएटर आउटलेट वाल्व। बीच वाला भाग रेडिएटर कोर होता है जिसमें फिन्स वगैरह लगी होती हैं, फिन्स और ट्यूब लगी होती हैं रेडिएटर कोर हिस्से में। अगला क्वेश्चन है गाड़ी में रेडिएटर का क्या काम होता है। गाड़ी में रेडिएटर का क्या काम है, तो इसका सही आंसर होगा कूलेंट को ठंडा करना। आपको ध्यान रखना है कि गाड़ी में रेडिएटर का काम है कूलेंट को ठंडा करना और कूलेंट का काम है इंजन को ठंडा करना। रेडिएटर कूलेंट का मुख्य काम है ऑटोमोबाइल में इंजन की हीट को अपने आप में अवशोषित करना। अगर आपसे पूछा जाता है कूलेंट का क्या काम है, कूलेंट क्यों उपयोग किया जाता है, तो आपको सबसे पहला पॉइंट बोलना है कूलेंट है वह इंजन की हीट को अपने आप में अवशोषित करता है। और साथ ही आप जो पिछले टॉपिक में कवर किया जा चुका है कूलेंट को, आप वो सभी पॉइंट ऐड ऑन कर सकते हो। यदि आपने वो क्लासेज नहीं देखी है तो ऊपर आइकन में आपको उस वीडियो का टाइटल दिख रहा होगा, आप उस पर क्लिक करके पिछली क्लास कवर कर सकते हो, या डिस्क्रिप्शन में उसका क्लासेज का लिंक होगा, वहाँ पे जाके आप अपनी क्लास कवर कर सकते हो। हम आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है सामान्य रेडिएटर किस धातु के बने होते हैं, तो इसका आंसर होगा तांबे के, एल्यूमिनियम और पीतल के।
रेडिएटर किस धातु के बने होते हैं? एल्यूमिनियम और पीतल के। क्यों बने होते हैं? तो इसका आंसर होगा क्योंकि इनकी हीट, उच्च हीट कंडक्टिविटी होती है, अर्थात उष्मा को संग्रह, उष्मा को जल्दी संग्रहित करते हैं ये। अगला क्वेश्चन है, रेडिएटर में पानी का उपयोग किया जाता है, क्यों किया जाता है? कूलेंट के रूप में पानी का उपयोग क्यों किया जाता है? तो इसका आंसर होगा कि जो पानी है उसकी हाई स्पेसिफिक हीट क्षमता होती है, अर्थात उष्मा को ग्रहण करने की क्षमता सर्वाधिक होती है, इसलिए पानी का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, रेडिएटर में ट्यूब और कोर कौन से मटेरियल के बने होते हैं? ब्रॉन्ज के, पीतल के। अगला क्वेश्चन है, एक रेडिएटर के कितने भाग होते हैं? तो इसका आंसर होगा रेडि, आपको पीछे भी बताया जा चुका है, रेडिएटर के तीन भाग होते हैं। कौन कौन से? Radiator core, pressure cap, outlet और इनलेट टैंक। इसके बाद आपको बताया गया कि रेडिएटर में कोर का क्या काम है। आप सभी जानते हो कि रेडिएटर है वह, रेडिएटर में रेडिएटर कोर रेडिएटर का सबसे बड़ा हिस्सा है। इसमें फिन्स और ट्यूब बने होते हैं जिन, जिनके जरिए पानी है वो जो कूलेंट है वो सर्कुलेट होता है। उसके बाद दूसरा है प्रेशर कैप। प्रेशर कैप का क्या काम है? प्रेशर कैप कूलेंट को रेडिएटर से बाहर आने से रोकता है, साथ ही जो रेडिएटर में वायुदाब बनता है उसको नियंत्रित करता है, जो प्रेशर बनता है उसको नियंत्रित करता है। 20 पी एस आई पर 20 पी एस आई का प्रेशर बनते ही वो प्रेशर कैप एक्टिवेट हो जाता है और जो भी दाब बन रहा है रेडिएटर के अंदर उसको वाल्व लगा होता है उसके ज़रिए रिलीज करता रहता है। अगला इनलेट और आउटलेट। इनलेट और आउटलेट होते हैं वो कूलेंट को सर्कुलेशन का काम करते हैं। इनलेट के ज़रिए जो इंजन के आउटलेट से है वो कूलेंट रेडिएटर के इनलेट के माध्यम से रेडिएटर में अंदर आता है और जो रेडिएटर का आउटलेट है वहाँ से इंजन में, इंजन के इनटेक से कूलेंट अंदर जाता है। अगला क्वेश्चन है, रेडिएटर कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका आंसर होगा रेडिएटर दो प्रकार के। कौन कौन से? ट्यूबुलर टाइप और सेलुलर टाइप। इतना डीपली क्वेश्चन आपने आपसे पूछे जाने की संभावना नहीं है, लेकिन फिर भी आपको ज्ञात होना चाहिए रेडिएटर कितने प्रकार के होते हैं। दो प्रकार के, ट्यूबुलर टाइप और सेलुलर टाइप। अब सेलुलर टाइप और ट्यूबुलर टाइप में क्या अंतर है? ट्यूबुलर टाइप होता है उसमें तो ऊपर से नीचे ट्यूब्स बनी होती हैं जिनके माध्यम से पानी गुजरता है। ट्यूबुलर टाइप में तो ऊपर से नीचे ट्यूब्स बनी होंगी और जो सेलुलर टाइप है उसमें सेल के रूप में बनी होंगी। अर्थात ट्यूबुलर टाइप है उसमें तो ट्यूब्स के अंदर से पानी प्रवाहित होगा और जो सेलुलर टाइप है उसमें ट्यूब्स के अंदर हवा प्रवाहित होगी। मुख्य अंतर यही है। अगला क्वेश्चन, रेडिएटर को फट, फटने से बचाने हेतु क्या लगाया जाता है? रेडिएटर को फटने से बचाने हेतु क्या लगाया जाता है? तो इसका आंसर होगा रेडिएटर प्रेशर कैप या प्रेशर रिलीज वॉल्व। आप दोनों चीज़ बोल सकते हो। अगला क्वेश्चन है, रेडिएटर प्रेशर कैप में कितने वाल्व लगे होते हैं?
रेडिएटर प्रेशर कैप में कितने वाल्व लगे होते हैं? तो इसका आंसर होगा दो वाल्व लगे होते हैं। कौन कौन से? प्रेशर वॉल्व वॉल्व और वैक्यूम वॉल्व। और इसमें ज़्यादा डीपली क्वेश्चंस करने की संभावना नहीं है कि वैक्यूम वाल्व्स कैसे वर्किंग होता है, वो थोड़ा ज़्यादा डीपली हो जाएगा, हमारी क्लासेस लंबी हो जाएगी। तो इतना आप इतना याद रखें कि रेडिएटर प्रेशर कैप में कितने वाल्व लगे होते हैं? दो, प्रेशर वाल्व और वैक्यूम वाल्व। अगला क्वेश्चन है, रेडिएटर के पीछे लगे पंखे का क्या क्या काम है? तो इसका आंसर है रेडिएटर से हवा को आगे से पीछे खींचना। अगला क्वेश्चन है, रेडिएटर पंखे को शक्ति किसके द्वारा मिलती है? तो इसका आंसर होगा क्रैंकशाफ्ट के द्वारा। और अगर आपसे पूछे कि रेडिएटर पंखे को एक्टिवेट करना है, इसकी जानकारी ईसीयू को कौन देता है? मतलब रेडिएटर पंखे को कब एक्टिवेट करना है, इसके लिए गाड़ी में एक सेंसर लगा होता है, वो ईसीयू को संकेत भेजता है कि गाड़ी का टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा हो गया तो आप रेडिएटर पंखे को एक्टिवेट कीजिए, फिर वो एक्टिवेट होता है। आजकल जो लेटेस्ट गाड़ियाँ आ रही हैं इनमें ये टेक्नोलॉजी दी गई है। अगला क्वेश्चन है, रेडिएटर में ताप का संचरण किस विधि द्वारा होता है? संवहन विधि द्वारा। अगला क्वेश्चन है, रेडिएटर के चौक होने पर साफ करने हेतु किस विधि का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर होगा रिवर्स फ्लैशिंग। वाटर के जरिए रिवर्स फ्लैशिंग विधि द्वारा रेडिएटर को साफ किया जाता है। वैसे आपको हर सर्विसिंग के दौरान रेडिएटर को साफ करवाना चाहिए गाड़ी के बेहतरीन माइलेज के लिए, और साथ ही गाड़ी Overheating को भी कम करता है। आप अगर किसी मैकेनिशियन के पास नहीं करवाना चाहते हो तो आप जनरली रूप से वैसे भी कर सकते हो कि आप जो गाड़ी है, जब आपकी गाड़ी ठंडी हो तो गाड़ी की रेडिएटर का प्रेशर, रेडिएटर कैप हटा लीजिए और उसके ऊपर एक पानी की भरी हुई बोतल रख दीजिए उल्टी करके। आप देखेंगे कि थोड़ी देर बाद जो भी कचरा होगा रेडिएटर में वो सारा उस बोतल में आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रेडिएटर में किस कारण से पानी कम होता है? तो इसका आंसर होगा या तो रेडिएटर कोर से लीकेज है या हेड गैस की टूटी हुई है। और यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगला क्वेश्चन है, कुलिंग सिस्टम का क्या काम है? गाड़ी में कूलिंग सिस्टम का क्या काम है? तो इसका आंसर है इंजन को अधिक गर्म होने से रोकना। कूलिंग सिस्टम है वह इंजन को अधिक गर्म होने से रोकना है, रोकता है, ना कि इंजन को ठंडा करता है। कूलिंग से मतलब आपको ये नहीं बताना कि इंजन को ठंडा करने का काम, इंजन को ठंडा करने का काम है कूलेंट का। और कूलिंग सिस्टम का क्या काम है? इंजन को अधिक गर्म होने से रोकना। कूलिंग सिस्टम कितने प्रकार के होते हैं? कूलिंग सिस्टम दो प्रकार के, air cooling system, water cooling system. और अगर आपसे पूछता है एयर कूलिंग सिस्टम किन में उपयोग होता है और वाटर कूलिंग सिस्टम किन में उपयोग होता है, तो जो छोटे इंजन होते हैं जैसे टू स्ट्रोक इंजन, बाइक वगैरह में, इनमें एयर कूलिंग सिस्टम होता है। और water cooling system four stroke engine, छः स्ट्रोक इंजन, इसके बाद जितने भी होते हैं उनमें लगभग वाटर कूलेंट इंजन प्रयोग होता है। और अगर आपसे पूछे, इतना डीपली पूछा नहीं जाना चाहिए, लेकिन अगर आपसे सवाल किया जाता है कि एयर कूलिंग सिस्टम और वाटर कूलिंग सिस्टम में से कौन सा बेहतरीन है, तो आपको बताना है कि अपनी जगह दोनों दोनों बेहतरीन है, लेकिन हम वाटर कूलिंग को ज़्यादा बेटर मानते हैं। इस पर हम किसी लाइव क्लास में अलग से इनके बारे में डिस्कशन करेंगे, वरना अभी लाइव वरना अभी क्लास लंबी ज़्यादा हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, वाटर इंजन कूलिंग प्रणाली में किस प्रकार के पंप का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर होगा सेंट्रीफ्यूगल पंप का, सेंट्रीफ्यूगल पंप का। अगला क्वेश्चन है, वाटर पंप की स्पीड किस पर निर्भर करती है? जो गाड़ी में वाटर पंप लगा होता है उसकी स्पीड किस पर निर्भर करती है? वाटर पंप का काम क्या है सबसे पहले ये जान लेते हैं। वाटर पंप का काम है जो रेडिएटर से में कूलेंट प्रवाहित हो रहा है उसको सिलेंडर ब्लॉक में फेंकना। अब जान लेते हैं वाटर पंप की स्पीड किस पर निर्भर करती है, वो किस स्पीड से कूलेंट को इंजन के सिलेंडर ब्लॉक में फेंकेगा, तो ये गाड़ी की स्पीड पर निर्भर करता है, इंजन की स्पीड पर निर्भर करता है, क्योंकि वो रेडिएटर पंप है वो डायरेक्ट क्रैंकशाफ्ट की से कनेक्ट होता है। तो अगर आपसे पूछा जाता है वाटर पंप की स्पीड किस पर निर्भर करती है, तो इसका आंसर होगा क्रैंकशाफ्ट की गति पर, या इंजन की स्पीड पे भी बोल सकते हो आप, दोनों में से कौन सा भी आंसर दे सकते हो। अगला क्वेश्चन है, वाटर पंप का वह पार्ट कौन सा है जो पानी को तेज़ी से सिलेंडर ब्लॉक में भेजता है? ये थोड़ा डीपली क्वेश्चन है कि वाटर पंप का कौन सा पार्ट है जो पानी को तेज़ी से सिलेंडर ब्लॉक में भेजता है, तो इसका आंसर होगा इम्पेलर। वाटर पंप होता है उसमें एक इम्पेलर लगा होता है, वो जो पानी है रेडिएटर का उसको तेज़ी से सिलेंडर ब्लॉक में भेजता रहता है इंजन की स्पीड के अनुसार। अगला क्वेश्चन है, थर्मोस्टेट वाल्व कहाँ लगा होता है और उसका क्या काम है? तो अगर पूछा जाता है थर्मोस्टेट वाल्व कहाँ लगा होता है, तो इसका आंसर होगा इंजन के वाटर आउटलेट और रेडिएटर के इनलेट मार्ग के बीच में लगा होता है। इंजन के वाटर आउटलेट और रेडिएटर के इनलेट मार्ग के बीच में लगा होता है। अगला क्वेश्चन, इसका क्या काम है? इसका काम है इंजन के टेम्परेचर को बनाए रखना, अर्थात थर्मोस्टेट वाल्व इंजन के टेम्परेचर को बनाए रखने में मदद करता है। यह कहाँ लगा होता है? यह गाड़ी के वाटर एल्बो में लगा होता है, वाटर इनलेट मार्ग और रेडिएटर के इनलेट मार्ग के बीच में। ये गा, गाड़ी को जल्दी गर्म नहीं होने देता और इंजन के टेम्परेचर को बनाए रखता है। जब हमारी गाड़ी में थर्मोस्टेट वाल्व लगा होता लगा होगा उस समय जब हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो जब तक इंजन का टेम्परेचर 80 से पिचासी डिग्री तक नहीं हो जाता है थर्मोस्टेट वाल्व बंद रहता है। उसके बाद थर्मोस्टेट वाल्व खुल जाता है, एक्टिवेट हो जाता है और यह रेडिएटर फैन को चालू कर देता है, उस जो इंजन को ठंडा करने में सहायता करता है। इसके ऊपर आपको एक अलग से क्लासेज मिल जाएगी। ये थोड़ा लंबा टॉपिक है, थर्मोस्टेट वाल्व क्या है, कितने प्रकार के होते हैं थर्मोस्टेट वाल्व। जितने भी दोस्त क्लास को देख रहे हैं, अगर इस पर सेपरेट क्लास चाहिए तो आप प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, उसके बाद हम इस पर अलग से लाइव एक और क्लास करेंगे। इंपॉर्टेंट टॉपिक है थर्मोस्टेट वाल्व। अगला क्वेश्चन है, अगर गाड़ी में थर्मोस्टेट वाल्व को निकाल कर बाहर फेंक दिया जाए तो इसका इंजन पर क्या प्रभाव होगा? तो आपको बताना है कि माइलेज की समस्या उत्पन्न हो जाएगी, साथ ही है गाड़ी की जो इंजन में हेड गैस्केट लगी हुई है वो बार बार फट जाएगी, बार बार फटेगी, जिसके कारण गाड़ी ओवर हीट होगी और रेडिएटर का फैन है वो जल्दी जल्दी चलने लगेगा, जिसके कारण गाड़ी की माइलेज में समस्या आएगी। इसके ऊपर एक अलग से क्लासेज करने का विचार है, जितने भी दोस्त हैं वो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें।
अगला क्वेश्चन है, बाईपास वाल्व कहाँ लगा होता है? तो इसका आंसर होगा सिलेंडर ब्लॉक में। अगला क्वेश्चन है, क्या आप बिना रेडिएटर के गाड़ी चला सकते हैं? तो इसका आंसर होगा हाँ, हम बिना रेडिएटर के अपनी गाड़ी शुरू कर सकते हैं, लेकिन यह थोड़ा जोखिम भरा कार्य है। जब तक इंजन ज़्यादा गर्म नहीं होगा तब तक कोई नुकसान नहीं होगा, और जब इंजन ज़्यादा गर्म हो जाएगा तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो आपको अगर पूछा जाता है कि क्या आप बिना रेडिएटर के गाड़ी चला सकते हो, तो आपको आंसर देना है कि हाँ, हम बिना रेडिएटर के गाड़ी चला सकते हैं, लेकिन थोड़ा जब तक गाड़ी का इंजन है वो ज़्यादा गर्म नहीं हो, अर्थात एक शॉर्ट डिस्टेंस के लिए अगर गाड़ी को चलाना है, बहुत ज़्यादा शॉर्ट डिस्टेंस के लिए, तो हम गाड़ी को बिना रेडिएटर के चला सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, इंजन ज़्यादा ओवर हीट होने का क्या कारण है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आप किसी भी ड्राइवर एग्जाम का स्किल टेस्ट देने जाओगे तो आपसे पूछे जाने की सर्वाधिक संभावना है कि इंजन ज़्यादा ओवर हीट होने का क्या कारण है। तो मैं आपको लगभग सभी पॉइंट्स इसमें कवर कर रहा हूँ, आपको मेन मेन पॉइंट्स याद रखते हैं। सबसे पहला पॉइंट है रेडिएटर में कूलेंट की अपर्याप्त मात्रा के कारण, अर्थात रेडिएटर में कूलेंट की मात्रा कम हो गई है, इसके कारण Overheat हो सकती है। दूसरा कारण है रेडिएटर चौक हो गया है और जो होज पाइप है वो ब्लॉक हो गई है। तीसरा कारण है वाटर पंप खराब हो गया है गाड़ी का, तब Overheat हो रही है। चौथा कारण है थर्मोस्टेट वाल्व खराब हो जाना। अगला कारण है एग्जिस्ट वाल्व बंद हो जाना, उसके कारण भी Overheat हो सकती है। अगला कारण है बेल्ट खराब हो जाना, जो रेडिएटर बेल्ट जुड़ा होता है वो ख़राब हो जाना या वो बहुत ज़्यादा टाइट हो जाना, उसकी वजह से भी Overheat हो सकती है। अगला कारण है कम इंजन ऑयल हो जाना, गाड़ी में इंजन ऑयल कम हो गया है या गलत वाल्व टाइमिंग हो गई है, उसके कारण ओवर हीटिंग हो सकती है। गाड़ी में टेम्परेचर टी लगी होती है, वो रेडिएटर फैन को समय पे चालू नहीं करती है तो ओवर हीटिंग हो सकती है। अगला है रेडिएटर फैन उल्टा घूम सकता है आपका, उसकी वजह से भी Overheat हो सकती है। अगला है रेडिएटर कैप ख़राब हो सकती है, अर्थात वो जो भी रेडिएटर में प्रेशर बन रहा है उसको, उसका जो वाल्व है रेडिएटर का, रेडिएटर कैप का जो वाल्व है वो ख़राब हो गया है, उसकी वजह से वो। अगला पॉइंट है रेडिएटर कैप ख़राब हो जाना। अगला है इंजन हेड में लगी हुई हेड गैस्केट का टूट जाना, उसकी वजह से भी ओवर हीटिंग हो सकती है। अगला है इंजन वाटर गैलरी चौक हो जाना, उसकी वजह से ओवर हीटिंग हो सकती है। आप इनमें से चार या पाँच पॉइंट याद कर सकते हो, वो आपको वापस स्किल टेस्ट के दौरान बोल सकते हो कि गाड़ी ओवर हीट के ये ये प्रमुख कारण है। पहला कारण रेडिएटर में कूलेंट की कमी हो जाना, दूसरा कारण रेडिएटर चौक हो जाना या गाड़ी की जो होज पाइप है वो चौक हो जाना, तीसरा मुख्य कारण है वाटर पंप खराब हो जाना, चौथा थर्मोस्टेट वाल्व काम नहीं करना। ये चार से पाँच पॉइंट आपको याद रखने हैं, मेन मेन पॉइंट, वो आप वहाँ पे स्किल टेस्ट के दौरान अगर पूछा जाता है तो बोल सकते हो। अगला क्वेश्चन है, मैंने आप लगभग सभी पॉइंट्स को कवर करने की कोशिश की है, आप नोट डाउन कर सकते हो। अगला क्वेश्चन है, इंजन ओवर हीटिंग होने के दुष्परिणाम बताइए।
अगला अपोजिट क्वेश्चन हो सकता है आपसे कि इंजन Overheat हो रहा है, इसके आपका गाड़ी पे क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं, क्या इफेक्ट पड़ सकता है। तो इसका आंसर होगा कि इंजन के पार्ट्स जो भी पिस्टन है, सिलेंडर वॉल्व है, वो गर्म होकर फिसलेंगे, अर्थात इंजन सीज हो सकता है। सबसे पहला पॉइंट बोलना है इंजन ओवरहीटिंग के कारण इंजन सीज हो सकता है। दूसरा है गर्म होने के कारण ज़्यादा ओवरहीटिंग होगी तो जो इंजन के पार्ट्स हैं, अंदरूनी पार्ट्स हैं, वो गर्म होकर फैलेंगे, जिसके कारण पार्ट्स टेढ़े हो सकते हैं। अगला कारण है ओवरहीटिंग के कारण इंजन वाल्व जल सकते हैं, जिसके बाद जो फायरिंग ऑर्डर है उसमें दिक्कत आएगी। अगला क्वेश्चन है लुब्रिकेशन ऑयल पतला हो जाएगा, जिससे पार्ट्स के बीच घर्षण बढ़ेगा या ये पार्ट्स जल्दी घिसकर खराब हो जाएंगे। तो आपको ये मेन पॉइंट्स याद रखने हैं। अगर आपसे पूछा जाता है इंजन ओवरहीटिंग के क्या दुष्परिणाम हैं, तो आपको सबसे पहला पॉइंट बोलना है अगर इंजन ओवरहीट होता है तो सबसे पहला डिफेक्ट होगा कि इंजन सीज हो सकता है, इंजन के पार्ट हैं वो टेढ़े मेढ़े हो सकते हैं। साथ ही ओवरहीटिंग के कारण इंजन वाल्व है वो जल जाएगा, जिसके कारण फायरिंग ऑर्डर ख़राब हो जाएगा गाड़ी का और गाड़ी की माइलेज पे और गाड़ी के इंजन पे बहुत बुरा असर पड़ेगा। लुब्रिकेशन ऑयल है वो भी पतला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपकी गाड़ी का रेडिएटर ब्लॉक नहीं है फिर भी गाड़ी ओवरहीट हो रही है तो अन्य क्या कारण हो सकता है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, आपकी गाड़ी का रेडिएटर ब्लॉक नहीं है फिर भी गाड़ी ओवरहीट हो रही है तो अन्य क्या कारण हो सकता है। तो इसका आंसर होगा कि थर्मोस्टेट वाल्व ख़राब हो सकता है गाड़ी का, होज पाइपलाइन है वह ब्लॉक हो सकती है, या वो जंग रहित नहीं है उसमें जंग आ गया है, या जो रेडिएटर पंखा है उसका सर्कुलेशन सही नहीं है, वो काम नहीं कर रहा है, उसकी वजह से ओवरहीट हो सकती है, या रेडिएटर कैप से है वो जो प्रेशर है रेडिएटर में बना हुआ वो बाहर नहीं निकल पा रहा है, उसकी वजह से ओवरहीटिंग हो सकती है। अगला क्वेश्चन है गाड़ी में होज पाइप कहाँ फिट होती है। तो इसका आंसर होगा गाड़ी में होज पाइप कूलिंग सिस्टम में उपयोग की जाती है, लुब्रिकेशन सिस्टम में उपयोग की जाती है, एयर सिस्टम में उपयोग की जाती है। गाड़ी में होज पाइप कहाँ फिट होती है? एक कूलिंग सिस्टम में, लुब्रिकेशन सिस्टम में भी और एयर सिस्टम में भी। और होज पाइप की पहचान क्या है? होज पाइप की पहचान है इसके दोनों साइड क्लिप लगी होगी, उस क्लिप को क्या बोलते हैं आप कमेंट ज़रूर करें। अगर आपको नहीं पता है तो नेक्स्ट क्लास में हम लाइव सेशन में इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। अगला क्वेश्चन है गाड़ी के रेडिएटर होज पाइप का निर्माण किस सामग्री से होता है। इतना डीपली क्वेश्चन आपसे पूछे जाने की संभावना नहीं है, लेकिन आप नोट डाउन कर सकते हो। जो होज पाइप है उसका निर्माण ethylene propylene diethylene monomer EPDM, short रूप में बोलते हैं ईपीडीएम, ये एक घटक है, इसके माध्यम से किया जाता है। अगला क्वेश्चन है रेडिएटर होज पाइप को सामान्यतः कितने समय बाद बदलना चाहिए। तो इसका आंसर होगा एलएमबी में दो साल पे बदलने की सिफारिश की जाती है, साथ ही एचएमबी में हर पाँच साल में, और दूरी पूछे तो अड़तीस हज़ार से लेकर अट्ठावन हज़ार के बीच में आप कभी भी चेंज कर सकते हो। अगला क्वेश्चन है गाड़ी के उचित रख रखाव हेतु रेडिएटर फ्लैशिंग कितने किलोमीटर पर करनी चाहिए। हम पीछे पढ़ चुके हैं कि रेडिएटर फ्लैशिंग क्या है।
अब अगर आपसे डीपली क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेडिएटर फ्लैशिंग लगभग कितने किलोमीटर पर करनी चाहिए, वैसे तो आप बोल सकते हो हर सर्विसिंग पे करनी बेहतर परफॉर्मेंस के लिए करनी चाहिए, लेकिन अगर किलोमीटर पूछा जाए तो आप बोल सकते हो कि लगभग चौबीस हज़ार से पैंतीस हज़ार किलोमीटर के बीच रेडिएटर फ्लैशिंग करवानी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, उचित रखरखाव हेतु रेडिएटर बेल्ट सामान्यतः कितने किलोमीटर पर बदलने का सुझाव दिया जाता है? तो इसका आंसर होगा चालीस हज़ार किलोमीटर पर, अर्थात प्रत्येक चालीस हज़ार किलोमीटर पर आपको गाड़ी का जो बेल्ट है, रेडिएटर बेल्ट, उसको चेंज करना चाहिए। दोस्तों आज की क्लास में इतना ही। इस क्लास में हमने रेडिएटर से जितने भी क्वेश्चंस बन सकते थे उन सभी को कवर करने का प्रयास किया है। अगर कोई क्वेश्चंस रह गया हो तो आप कमेंट ज़रूर करें और आपका यदि कोई अन्य सुझाव हो तो ज़रूर कमेंट करें। इसके बाद हम, हम प्रैक्टिस क्लास में क्लासेज के जरिए अन्य क्वेश्चंस जो बचे हुए हैं, ट्रैफिक लाइट्स वगैरह पे या चौराहे पर ट्रैफिक लाइट्स क्या इंडिकेट करती हैं, स्पेशल रूल्स उनके क्या होते हैं, उन सभी को कवर अप करेंगे। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल, बेल आइकन होगा उसको प्रेस करें ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिले। साथ ही इस क्लास की पीडीएफ आप टेलीग्राम चैनल पे प्राप्त कर सकते हो, वहाँ पे जाके आप इन क्वेश्चंस की रिवीजन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक पहले कमेंट में पिन कर दिया गया है, साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहाँ पे डायरेक्ट ज्वाइन हो सकते हो। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।